नमस्कार दोस्तों, home making with Apeksha channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये बहुत ही सुंदर सा फ्लावर बना रहे हैं और साइज़ में भी आप देख रहे हो खूब बड़ा है इसका साइज़। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और इसके लिए मैं ले रही हूँ वेस्ट पेपर, न्यूज़पेपर या फिर आप बुक के पेजेस जो यूज नहीं हो रहे हैं उनको भी ले सकते हैं। और इनको आप अपने हिसाब से कोई भी पेज ले लीजिए। और यहाँ मैं तीन तरह के तीन साइज़ के पेपर ले रही हूँ। पहला है मेरा टेन बाई टेन का, दूसरा है ट्वेल्व बाई ट्वेल्व का और तीसरा है थर्टीन बाई थर्टीन का। तो इस तरह आप अपने हिसाब से छोटे बड़े ले लीजिए। पेटल्स तो तभी दिखेंगी जब छोटी बड़ी होंगी, अगर सेम साइज होगा तो ऐसे ही हो जाएगा वो। तो ये देखिए मैंने एक पेज ले लीजिए है, ये टेन बाई टेन वाला है और इसको हमने एक बार फोल्ड कर दिया है और इसे हम एक बार फिर से फोल्ड कर देंगे और फिर हम इसे एक बार और फोल्ड करेंगे। तो इस तरह हमारा जो इसमें हम चार ही पत्तियां काटेंगे, जो कि हमारी जो सबसे ऊपर वाला है, जो हमें फ्लावर बनाया है उसके सबसे ऊपर वाली ये पत्तियां बन जाएगी। अगर आप इसको एक बार और फोल्ड कर देंगे तो इससे एट पत्तियां कट जाएंगी, लेकिन अभी मैंने तीन बार किया है तो इससे चार ही पत्तियां बनेंगी। तो आप पत्ती को ड्रॉ कर लीजिए, पेटल्स को ड्रॉ कर लीजिए इस तरह से, और पूरा आपको नीचे से नहीं करना है, थोड़ी सी जगह छोड़ के करना है और ऊपर भी आपने छोड़ देना है। शेप दे दीजिए, शेप भी आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। और ये देखिए मैंने कट कर लिया है पत्ती को और इन पत्तियों को कट करके मैं अब इनको खोल दूंगी और नीचे से मैंने जगह छोड़ दी है। अगर आप जगह नहीं छोड़ोगे एक इंच की या डेढ़ इंच की तो ये सारी पत्तियां आपकी कट जाएंगी, <laughs> अलग-अलग हो जाएंगी। तो इसके लिए आप ये इस बात का ध्यान रखें। और इसी तरह हम अगले पेज को भी लेंगे और उसको भी इसी तरह कट कर लेंगे। इसको हम एक बार एक्स्ट्रा फोल्ड करेंगे, जिससे कि एक बार दो बार हमारा हो गया है, एक बार और कर देते हैं इसको तीन और एक बार और कर देंगे चार। तो इससे क्या होगा, हमारी एट पट्टियाँ पत्तियाँ या पेटल्स जो आप बोल लीजिए उनको, वो तैयार हो जाएंगी। अब यहाँ भी हम ड्रॉ कर देंगे और इसको हम शेप दे दे देंगे। वही सेम हमें नीचे से और ऊपर से दोनों साइड से पेपर को छोड़ देना है। तो इस तरह आप कट कर लीजिए और कट करने के बाद तीनों ही हमें इसी रूप में चाहिए, बस थोड़ा छोटा बड़ा साइज इनका है ही, हमने छोटे बड़े कागज़ लिए थे। और तीनों को आप रख के अब कोई ले लीजिए आप रफ कपड़ा। रफ कपड़ा आपके पास कोई भी, जैसे बच्चों की कोई पुरानी टी शर्ट है, पैंट है या कोई स्टोल आपके पास पड़ा है, लेकिन थोड़ा सा मोटा उसका बेस होना चाहिए, मतलब थिक कपड़ा होना चाहिए। बिल्कुल आप दुपट्टे का या साड़ी का कपड़ा नहीं ले सकते, आपको थिक कपड़ा चाहिए, टावल आप ले सकते हैं। तो इस तरह से आपको कोई बड़ा सारा कपड़ा, सॉरी मोटा कपड़ा ले लेना है और उन पे आपको इन सारी लीफ को ड्रॉ कर लेना है। ये देखिए हमारी छोटी बड़ी साइज़ में तीनों तैयार हैं। अगर आप एक्स्ट्रा भी कोई चार तरह की बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं। और मैंने यहाँ पे लिया एक स्टोल पुराना और उस पर मैं ड्रॉ कर रही हूँ पत्तियों को और उसके बाद हम इनको कट कर लेंगे। तो इस तरह हमें कट कर लेना है। ये देखिए आप स्केच पेन से या किसी भी पेन से आप इनको पहले अच्छे से ड्रॉ कर लीजिए और फिर इनको काट लीजिए। और ये देखिए हमने तीनों तरीके की कट कर ली हैं और हमारा कपड़ा तैयार है। ये और अब हम क्या करेंगे, अब हम इनको सिंपल पानी जो होता है उसमें भिगो देंगे। बस आपको जस्ट भिगोना ही है, ज़्यादा आपको नहीं उनमें रखना है। और अब मैं ले रही हूँ वाइट सीमेंट। वाइट सीमेंट से हम तैयार करेंगे पतला घोल। आप एक पतला सा, बिल्कुल ही पतला घोल आपको तैयार कर लेना है। ये देखिए मैंने बिल्कुल पतला घोल तैयार कर लिया, आप देख सकते हैं। और इस, इसमें अब हमने जो हमारे जो कपड़े के पीसेस थे जिनको हमने भिगोया था उनको हम इसमें डिप कर लेंगे। और यहाँ मैंने तीनों तरह के लिए बेस तैयार कर लिया है। मैंने बर्तन लिए हैं किचन वाले, और आप देख लीजिए आपके पास जो भी चीज़ है, डब्बे डब्बे वगैरह, उनको आप ले सकते हैं। और इनके ऊपर मैंने ये पॉलीथीन लगा दिए हैं ताकि ये इजीली उतर के आ जाएं सूखने के बाद। और ये देखिए मैंने मैं सबसे बड़े वाले को यहाँ रख दिया है बाउल के ऊपर। और ये देखिए आप जिन जैसे भी इनको शेप देंगे सीमेंट के साथ वैसी ही ये शेप ले लेंगी पत्तियाँ। तो आप इनको जैसा भी रखना चाहे, आप इनको पास पास रखना चाहे या दूर दूर करना चाहे, वो आपके जो आपने बेस लिया है उसके हिसाब से ही होगा। तो यहाँ मैं दूसरे को भी रख दे रही हूँ और शेप आप अपने हिसाब से दे लीजिए। अब इसको जब ये सेमी सेट हो जाएँ, पूरी तरह हमें इनको सेट नहीं करना है, तो उन सेमी सेट होने के बाद हम इन पे वाइट सीमेंट की एक कोटिंग और कर देंगे। और मैं यहाँ कोटिंग कर रही हूँ, जो मेरी वाइट सीमेंट बच गई थी उसी से मैं थोड़ी देर के बाद कर रही हूँ। ये देखिए आप देख सकते हैं, इससे क्या होगा, एक तो हमारी फिनिशिंग आएगी और दूसरा जो हमारी पेटल्स हैं वो थोड़ी थिक हो जाएंगी। और यहाँ लिए मैंने एक प्लेट और एक ढक्कन लिया है, वेस्ट पड़ा हुआ ढक्कन ले लिया है। <laughs> और अब मैंने इन दोनों को तेल से ग्रीस कर दिया है और जो सीमेंट थी उसमें थोड़ी सी मैंने और मिला दी और उस पेस्ट को हमने थिक कर लिया है।
और अब उस पेस्ट को हम इसके चारों तरफ़ डाल देंगे, मैंने डाल दिया है। और इसको आप थोड़ा सा टैप कर लीजिए ताकि जो भी मतलब ये ऊपर नीचे हो गया वो एक जैसा हो जाएगा। और अब आप इनको रख दीजिए सूखने के लिए। और सूखने के बाद आप एक बार इनको बीच में पानी ज़रूर लगा दें। और अब मैं इनको वाइट सीमेंट से कर रही हूँ एक बार कोटिंग। तो इस, ये देख लीजिए आप, इस तरह से इनकी बहुत ही थिक हो जाएँगी ये मतलब बहुत अच्छी इनकी शेप आ जाएगी। और इसके बाद आप इनको सूखने के लिए रख दीजिए। इनको फिर अच्छी तरह सूखने दें और सूखने के बाद हम इनको उतार लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे ये जो पेटल्स हैं वो सूख गई हैं और बेस भी हमारा सूख गया है। ये देखिए, और आप इनको इजीली, क्योंकि हमने इसमें ऑयल लगाया था तो इजीली ये निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए अच्छे से निकल गया है। अब हम जो ये हमने बाउल के ऊपर रखे थे इनको भी हम धीरे धीरे करके हटा लेंगे। आराम से आप हटाइए इनको, कोई जल्दी नहीं है। और हटा के आप इनको सीधा कर लीजिए। ये देखिए, और पॉलीथीन की वजह से ये बहुत ही आसान तरीके से निकल जाती हैं। और पॉलीथीन निकल आया है तो बर्तन भी हमारा ख़राब नहीं हुआ। तो ये देखिए हमारे तीनों तैयार हो गई हैं। और यहाँ मैं इनको अब शेप दे दूँगी क्योंकि मेरा जो कपड़ा था उसके थोड़े से धागे निकल गए थे और धागे निकलने की वजह से इसकी थोड़ी सी फिनिशिंग में दिक्कत है। जब भी आप ऐसा करें तब आप अपने जो कपड़े के धागे हैं उनको अच्छे से पहले ही काट लें। तो मुझे भिगोने के बाद याद आया कि धागे निकले हुए थे, तो अब मैं इनको कैंची से काट दूँगी। और ये देखिए इस तरह से हम इनको फिनिशिंग दे देंगे। और फिनिशिंग देने के बाद हमने जो अभी अभी वाइट सीमेंट घोला है उस वाइट सीमेंट से हम अंदर की साइड भी एक कोटिंग कर देंगे, क्योंकि अब ये थोड़ा रफ लग रहा है, आप देख रहे हैं। तो इसको हम थोड़ा सा अच्छा दिखने के लिए और थोड़ी फिनिशिंग देने के लिए और वाइट सीमेंट फिर से अंदर की साइड कर रहे हैं। इस बार हम अंदर की साइड इस तरह कर देंगे। तो इस तरह आप कर दीजिए। और उसके बाद हमें तीनों पे ही कर देनी है और ये थिक भी हो जाएँगी फिर। तो इस ये देखिए मैंने इनको कर दिया है, आप देख सकते हैं। बहुत ही आसान है दोस्तों, इसको बना के आप गार्डन में रख दीजिए, आपकी जो खुला कोई हॉल है उसमें रख दीजिए। बहुत ही सुंदर फ्लावर ये लगता है और साइज़ में भी काफ़ी बड़ा है, तो समझ में भी नहीं आता कि ये कैसे बना हुआ है, बना बनाया लाया हुआ है, तो काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ मैं बेस पेंट कर रही हूँ, वाइट पेंट, तो इसके ऊपर आप अपनी इच्छा से कर सकते हैं। मैं वाइट ही कर रही हूँ एक बार, उसके बाद मैं देखूँगी मेरे पास जो भी पेंट पड़ा होगा उसी से मैं काम चलाऊँगी, ख़रीद के तो लाने वाली हूँ नहीं मैं अभी।
तो ये देखिए, तीनों पे ही हम कर लेंगे। और ये जो हमने ये वाला लिया है, सबसे बड़े वाला साइज़, ये हमारे बेस का काम करेगा। बेस मतलब कि ये हमारी जो लीफ है वो और वो दूसरे जो हमारी दो चीज़ें बची हैं, दो और, वो हमारी पेटल्स का काम करेंगे। और ये देखिए दोस्तों, ये हमारा बेस जो हमने सीमेंट से बनाया था, उसको भी मैं स्टैम्प वाला कलर कर रही हूँ। तो ये काफ़ी ब्राउन कलर है और ये एक कोट में तो होने वाला नहीं है, थोड़ा सा हल्का है तो हम इसको डबल कोट कर लेंगे। और ये मैं ले रही हूँ एक स्टैम्प के रूप में, एक कार्डबोर्ड का ये ऐसे ही डिब्बा पड़ा था, इसका ढक्कन के साथ इसको हम अरेंज कर देंगे। तो पहले हम इसको पेंट कर लेते हैं। यहाँ मैंने जो लीफ वाला था उसको भी सबसे बड़े वाले को ग्रीन पेंट कर लिया है और दूसरे वाले को मैं येलो कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास येलो ही है। आपके पास जो भी हो आप वो कर लीजिए। और पिंक होगा तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा, रेड होगा तब भी बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन मेरे पास येलो ही था तो येलो भी अच्छा लग रहा है। तो आप देख लीजिए जो भी आपके पास अवेलेबल है। और ये जो सबसे छोटे वाला था इसको मैंने पहले ही अरेंज कर दिया था जब मेरी सीमेंट बची हुई थी, तो आप उसको भी पहले ही अरेंज कर दीजिए। एक साथ ये नहीं कर पाओगे क्योंकि सीमेंट गिल्ली होगी तो ये हिल जाएँगे। तो ये देखिए मैंने डिब्बे को पेंट कर दिया है और इसके नीचे मैं सीमेंट लगा रही हूँ। और ये काम भी दोस्तों आप पहले ही कर लें क्योंकि बाद में फिर जो हमने पेंट किया है उसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है और इसलिए पहले आप इस बेस को जोड़ लें, जो भी जिस भी चीज़ से आप ये पाइप से भी दे सकते हैं, पीवीसी पाइप पड़ा हो उससे दे सकते हैं, और कुछ भी नहीं है तो आप पानी की जो बोतल होती है उससे भी इसको दे सकते हैं। उल्टा करके लगा दीजिए, ऊपर के जो नीचे वाली साइड है वो ऊपर कर लीजिए और इस तरह आपका बेस तैयार हो जाएगा। और ये डिब्बे के ढक्कन के ऊपर मैं लगा रही हूँ वाइट सीमेंट और इसके ऊपर अब हम अरेंज कर देंगे हमारा ग्रीन वाला जो हमारी पेटल्स का काम करेगा उसको हम इसके ऊपर अरेंज कर देंगे। और अब ये थोड़ा सा हिल रहा है, लेकिन जब ये सूख जाएगा तो बिल्कुल सेट हो जाएगा। तो हम इसकी सूखने की वेट करते हैं और थोड़ा सा सेट होने के बाद हम इसको इसके ऊपर दूसरे को भी लगा देंगे। तो सूखने देते हैं। सूखने के बाद मैंने इसके ग्रीन वाले के ऊपर वाइट सीमेंट लगा दी है और अब मैं अरेंज कर रही हूँ अपना फ्लावर। और आप देख रहे हैं कि इतने बड़े साइज़ का फ्लावर कितना सुंदर लग रहा है। और बीच में मैंने इसके एक ढक्कन <laughs> लगा दिया था। इस अगर आप ढक्कन नहीं भी लगाएँ तब भी चलेगा, ऐसे ही रख दीजिए इसको, लेकिन मैंने लगा दिया था। अगर आप इसमें आर्टिफिशियल फ्लावर लगाना चाहे तो वो लगा सकते हैं, नहीं लगाना चाहे तो ऐसे ही छोड़ दीजिए, बस आपका ठीक है। लेकिन मुझे थोड़ा सा बर्ड का इसको शेप देनी थी तो मेरे पास एक फ्लावर वेस्ट पड़ा हुआ था, मैंने इसको यहाँ अरेंज कर रही हूँ। अभी ये गीला है, सूखने के बाद मैं इसको यहाँ फेविकोल से चिपका दूँगी। तो अभी सीमेंट गिल्ली है और ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको चिपका दिया है और आप देख रहे हैं हमारा फ्लावर कितना सुंदर तैयार हुआ है। कलर आपकी मर्ज़ी है, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं और बहुत ही बड़े साइज़ का फ्लावर हमारा बनके तैयार हुआ है। आप इसको गार्डन में रख दीजिए, हॉल में रख दीजिए, बहुत ही सुंदर लगता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you दोस्तों।